मदद चाहिए आप लोगों की, हेल्प चाहिए आप लोगों की। उम्मीद है कि आप लोग लाजमी मेरी हेल्प करेंगे। एक लड़की है, आउट होने के बाद उसने विकेट के ऊपर बल्ला भी मारा, वो प्रेजेंटेशन सेरेमनी में गई, उसने वहां जाके बदतमीजी भी की। बदतमीजी तो चलो छोड़ दो, बदमाशी की, मतलब दूसरी टीम की कप्तान को यह तक कह दिया कि अंपायर्स की वजह से आप लोग जीते हो, जाओ अंपायर्स को लेके आओ। उस लड़की को बैन करना था आईसीसी ने, अभी तक बैन नहीं किया, दो दिन गुजर गए हैं। आईसीसी को ढूंढने में, उनको जगाने में मेरी मदद करें आप प्लीज। मुझे समझ नहीं आ रही कि इससे ज्यादा वर्स्ट क्या करना चाहिए था Harmanpreet Kaur को बैन होने के लिए। मतलब आप इमेजिन करें कि आप इंटरनेशनल मैच खेल रही हैं और आप विकेट को ऐसे बल्ला मारती हैं, अभी तक आप बैन नहीं होती, आप उसके बाद प्रेजेंटेशन सेरेमनी में जाके दूसरी टीम को बुरा भला कहती हैं, अंपायर्स के साथ वॉक करते हुए, बाहर जाते हुए, पवेलियन की तरफ जाते हुए अंपायर्स को गालियां निकालती हैं, उनको आंखें दिखाती हैं। Just because you are an Indian you can do this. अगर आप ऐसा सोच रही हैं तो शायद आप ठीक हैं, आप कर सकती हैं ऐसे, क्योंकि अभी तक आईसीसी ने कोई एक्शन नहीं लिया। मतलब जो लोग कहते हैं कि ICC is equal to BCCI, शायद वो ठीक है, मतलब दो ढाई दिन गुजर गए हैं, इतना बड़ा वाकया हो गया, अब वीकेंड पे आईसीसी वाले शायद छुट्टी मनाने घर गए हों, क्योंकि मेरा मेरा ख्याल आप इंडियन हैं, आप ये कर सकते हैं, मुझे तो यही लग रहा है। मतलब मैंने सुबह दोस्त से पूछा, मैंने कहा यार मेरी नजर से कोई न्यूज गुजरी नहीं, क्योंकि आमतौर पे क्या होता है जब आईसीसी किसी को बैन करता है तो प्रेस रिलीज आ जाती है मुझे। जब आप रजिस्टर्ड होते हैं इंटरनेशनल cricket काउंसिल के साथ तो आपको प्रॉपर प्रेस रिलीज आ जाती है, आपको पता लग जाता है। मैंने अपना इनबॉक्स भी चेक किया, मैंने आईसीसी का पोर्टल भी चेक किया, मुझे कहीं पे कोई चीज नजर नहीं आई। फिर मैंने अपने दोस्त से पूछा, मैंने कहा यार Harmanpreet Kaur क्या बैन हो गई है? तो उसने कहा यार वो क्रिक बज ने रिपोर्ट किया कि 75% मैच फीस शायद आईसीसी डाले Harmanpreet Kaur के ऊपर, लेकिन बैन नहीं करेगी। यानी आप विकेट को बल्ला मार दें, आप अंपायर को जाते हुए गालियां निकालें, आप प्रेजेंटेशन में जाके दूसरी टीम की बेइज्जती करें, आप उनको बुरा भला कहें और फिर भी आप पे बैन ना लगे, आप पे सिर्फ 75% मैच फीस की एक्सपेक्टेशंस हैं कि ये शायद लगे, वो भी क्रिक बज ने कहीं पे रिपोर्ट की है, उसकी हमें कोई कंफर्मेशन नहीं है। ये होता कोई पाकिस्तानी प्लेयर, ये होता कोई बांग्लादेशी, श्रीलंकन, साउथ अफ्रीकन, ऑस्ट्रेलियन, यहां लेने के देने पड़ जाने थे। यहां आईसीसी ने मैच खत्म होने के फौरन बाद एक्शन लेना था। कहां है मैच रेफरी, कहां है अंपायर्स? अभी तक कोई प्रेस रिलीज नहीं आई, अभी तक कोई डिसीजन नहीं लिया आईसीसी ने। और अगर अगर 75% फाइन किया जाता है Harmanpreet Kaur को, तो यकीन करें कि इससे अच्छा आप उनको कोई सजा ना ही दें। मतलब इससे अच्छा आप कुछ भी ना करें, आपको बैन करना है Harmanpreet Kaur को कम से कम कोई कोई पांच मैचेस के लिए, कोई दस मैचेस के लिए, ताकि एग्जाम्पल कायम हो। आप ठीक है, बड़े लोग इस टाइम इंडिया में ये वीडियो देख रहे होंगे जो कहेंगे कि यार बहरहाल उनके हक में बोलेंगे, Harmanpreet Kaur के हक में। लेकिन आप आपको समझना है कि no one is bigger than the game. आप बेसिकली Harmanpreet Kaur से ज्यादा प्यार करते हैं कि Cricket से ज्यादा प्यार करते हैं? Cricket से ज्यादा प्यार करते हैं ना। सो Cricket को बचाने के लिए Cricket के लॉज में रहना बड़ा इंपॉर्टेंट है। कोई गेम से बड़ा नहीं है। जब विराट कोहली ने पांव दिखाया था नवीनुल हक को, वहां विराट गलत थे, लेकिन मेजोरिटी में इंडियन फैंस ने सिर्फ विराट को इसलिए बैक किया क्योंकि वो विराट कोहली है। फिर उसके बाद शाकिबुल हसन ने जब वो हरकत की विकेट को पांव मारने वाली, तब बड़े लोगों ने बांग्लादेश में शाकिब को इसलिए बैन किया क्योंकि वो बहुत बड़ा स्टार है। जब शाहिद अफरीदी ने बॉल चुबाई तो बड़े लोगों ने कहा यार खैर है, इतना तो चलता है, बॉल टेम्परिंग होनी चाहिए। फजूल बड़े लोगों ने बैक किया शाहिद अफरीदी को। तो Harmanpreet Kaur को बड़े लोग इसलिए बैक कर रहे हैं कि just because she is an Indian, मतलब वो उसको, उसका ताल्लुक अगर इंडिया से है तो मतलब वो कुछ भी कर लेगी, ऐसे थोड़ी होगा। मतलब मुझे तो हैरानगी है कि दो ढाई दिन गुजर गए हैं, अभी तक आईसीसी ने कोई एक्शन लिया ही नहीं उनके अगेंस्ट। देखें ये जो बड़े खिलाड़ी हैं ना, Harmanpreet Kaur, मतलब she is not only Indian, she is a global star as well. उनको देख के कितनी बच्चियां हैं, कितनी लड़कियां हैं जिन्होंने Cricket खेलना शुरू की है। आप देखें कि Harmanpreet Kaur की इस हरकत के बाद जो इंडियन टीम की बाकी मेंबर्स हैं वो बैक कर रही हैं अपनी कैप्टन को, जो कि बड़ी गलत एग्जाम्पल है। मतलब आप क्या सिखा रहे हैं आने वाली जनरेशन को कि जब अंपायर का डिसीजन ना पसंद आए आपने जाके कंप्लेन नहीं करनी रेफरी से, आपने अंपायर को जाके मतलब दो सुनानी है, दो गालियां निकालनी है। उसके बाद मुझे बताएं Cricket की हिस्ट्री में कभी प्रेजेंटेशन सेरेमनी में ऐसा हुआ है कि एक कप्तान जाके दूसरे कप्तान को कहे कि तुम लोग तो अंपायर्स की वजह से जीते हो, ग्रुप फोटो में जाओ अंपायर्स को भी लेके आओ? मतलब ऐसा कौन करता है यार, ये बदतमीजी है, this is below the belt. तो आपको बैन करना है ऐसे वक्ती तौर पे बीमार शख्स को जो अपने आप को बहुत बड़ा समझ रहा है, जिनका नाम Harmanpreet Kaur है। तब विराट कोहली को भी ऑब्वियसली सिर्फ फाइन हुआ था, उनको भी बैन करना चाहिए था दो तीन चार मैचेस के लिए, ताकि एक एग्जाम्पल कायम जाती। बाकी स्पोर्ट्स में हम यही देखते हैं ना, फुटबॉल टेनिस वगैरह में कि बड़े खिलाड़ियों को बैन किया जाता है। सो इनको बैन करें, इनकी अकलें टिकाने हैं। ये जो बड़े खिलाड़ी हैं ना, जो अपने आप को गेम से बड़ा समझते हैं, इनको बैन करना चाहिए। सो मदद करें मेरी आईसीसी को जगाने में, आईसीसी उठे और इनको बैन करे और हमारी Cricket सिक्योर हो, because no one is bigger than the game. Game से बड़ा कोई नहीं है, चाहे वो कोई भी है।